Hello everyone, welcome back. So आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे sexualreproduction और लाइफ साइकिल Volvox की। सो sexualreproduction में क्या होता है? In Volvox sexualreproduction is of the oogamous type. Volvox के अंदर जो sexualreproduction होता है वो oogamous type होता है, जिसमें मेल जो होता है वो मोटाइल होती है, फीमेल जो होती है वो नॉन मोटाइल होती है। It take place toward the end of the growing season. और ये ग्रोइंग सीजन मतलब समर के जो एंड का सीज़न होता है उसमें ये टेक प्लेस करती है, इसमें इसका रिप्रोडक्शन होता है। Usually a colony involve in sexualreproduction does not have a sexual daughter colonies. और जिसके अंदर sexualreproduction होता है उसमें सेक्सुअल नहीं होता। सम स्पीशीज़ आर होमोथैलिक और मोनोशियस। कुछ स्पीशीज़ जो होते हैं वो होमोथैलिक होती हैं और मोनोशियस मतलब कि इसमें क्या होता है, जो एंथ्रीडिया और ऊगोनिया होता है वो डेवलप होती है सेम कॉलोनी में, एक ही कॉलोनी में दोनों डेवलप होती हैं, मेल गैमेट भी और फीमेल गैमेट भी एक ही कॉलोनी में डेवलप होता है, उसको हम कहते हैं मोनोशियस और होमोथैलिक। और इसका एग्जाम्पल है ग्लोबेटर में ये होता है। Other species are heterothallic dioecious. और जो दूसरी टाइप की स्पीशीज़ है वो डायोशियस होती है, जिसमें क्या होता है एंथ्रीडिया और ऊगोनिया जो होते हैं वो सेपरेट कॉलोनीज़ में डेवलप होते हैं, जैसे कि एग्जांपल है Volvox रोसिलेटी। नेक्स्ट देखिए ये डायग्राम होमोथैलिक स्पीशीज़, जिसमें जो है एक ही कॉलोनी में दोनों एंथ्रीडिया भी है और ऊगोनिया भी है। और हेट्रोथैलिक में क्या है कि दोनों अलग-अलग कॉलोनी में है। Monoecious species are usually protandrous. जो मोनोशियस स्पीशीज़ होती हैं वो ज़्यादातर प्रोटेंड्रस होती हैं, मतलब कि एंथ्रीडिया जो होता है वो मेच्योर हो जाता है ऊगोनिया से पहले मेच्योर हो जाता है। But some species are protogynous. और कुछ स्पीशीज़ जो होती हैं वो प्रोटोजीनस होती हैं। इसमें क्या होता है, ऊगोनिया जो होती है वो डेवलप हो जाती है एंथ्रीडिया से पहले। Reproduction cell are located in the posterior part of the colony. और जो रिप्रोडक्शन सेल होते हैं हमारे वो कहाँ पे लोकेटेड होते हैं, कॉलोनी का जो पोस्टीरियर पार्ट होता है, पीछे का हिस्सा होता है, उसमें जो होते हैं रिप्रोडक्शन सेल लोकेट होते हैं। These reproductive cell become enlarge. और ये जो रिप्रोडक्टिव सेल होते हैं ये बहुत बड़े होते हैं। इनका जो होता है रिप्रोडक्शन के टाइम पे फ्लैगिला जो होते हैं वो लॉस कर देते हैं। उस स्टेज को हम बोलते हैं gametangia. Next the male gametangia are called antheridia. जो मेल गैमिट गैमिट होते हैं उसको हम एंथ्रीडिया बोलते हैं और हम उसे एंड्रोगोनिडिया भी बोलते हैं। And the female gametangia are called oogonia. और जो फीमेल गैमेटेंगिया होता है उसे ऊगोनिया या फिर गाइनोगोनिडिया बोलते हैं।
डेवलपमेंट ऑफ एंथ्रीडियम, तो एंथ्रीडियम का डेवलपमेंट कैसे होती है? The development of the antheridium begin with the formation of the antheridial initial और एंड्रोजिनस सेल। क्या होता है, डेवलपमेंट जो होती है एंथ्रीडियम की ऐसे होती है कि जो एंथ्रीडियल इनिशियल सेल होते हैं उनसे जो है एंथ्रीडियम फॉर्म होता है। Mainly at the posterior end the coenobium. Coenobium मतलब कॉलोनी, जो कॉलोनी का पोस्टीरियर एंड होता है उसमें जाके सेल लोकेट करते हैं और जो होता है एंथ्रीडियम जो होता है वो बनता है एंथ्रीडियल इनिशियल सेल से। The initial cell enlarge lose flagella, और जब इनिशियल जब रिप्रोडक्शन का टाइम होगा तो इनिशियल सेल जो होंगे वो बहुत बड़े हो जाते हैं और फ्लैगेला लॉस कर देंगे। प्रोटोप्लाज्म जो होगा वो डेंस हो जाएगा और जो न्यूक्लियस होगा वो बड़ा हो जाएगा। The antheridial initial shift inside the cavity and remain connected to other vegetative cell through cytoplasmic strand. इसमें क्या होता है, जो एंथ्रीडियल इनिशियल सेल होते हैं वो कॉलोनी के ऐसे हिस्से में चले जाते हैं जहाँ पे कोई सेल नहीं होते, खाली होती है वो कैविटी, उसमें जाते हैं वो, और उसके बावजूद भी जो अदर वेजिटेटिव सेल होते हैं वो उससे जुड़े रहते हैं साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड के through. Protoplast of antheridial initial divide, जो प्रोटोप्लाज्म है एंथ्रीडियल इनिशियल सेल वो डिवाइड होंगे longitudinally to form 16 to 512 elongated rod shape cell, और 16 से 512 तक सेल जो होते हैं वो डिवाइड कर लेंगे और सेल जो होते हैं उनकी शेप जो होती है वो रोड शेप सेल होती है। Next, the cell remain in a plate like structure और are group into a hollow sphere. तो ये जो सेल होते हैं वो प्लेट लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं और ग्रुप एक ऐसे ग्रुप में होते हैं जो कि हॉलो स्फीयर में होता है। At the stage inversion of cell take place as in asexual reproduction. इस स्टेज पे क्या होता है, इन्वर्जन होगा सेल का, मतलब कि अब असेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्टार्ट हो जाएगा। Antherozoid is a spindle shape, जो एंथ्रेजॉइड होता है वो स्पिंडल शेप होता है, मतलब कि एक नाशपाती की जैसी शेप होती है। बायफ्लैगेलेट होते हैं, दो फ्लैगेला होते हैं, इलोंगेटेड होती हैं और इसका कलर कैसा होता है, पेल येलो और ग्रीन कलर के स्ट्रक्चर होते हैं। The antherozoid are release individually और समटाइम इन बंडल। जो एंथ्रोजॉइड होते हैं वो कभी इंडिविजुअल अकेले भी बनते हैं और कम स कभी कभार वो बंडल में भी रिलीज़ होते हैं। जैसे कि डायग्राम में देखिए, जो एंथ्रीजॉइड है हमारा वो पोस्टीरियर एंड पे चला गया है पीछे की तरफ और उसने फ्लैगेला लॉस कर दिए हैं, फ्लैगेला नहीं, फ्लैगेला से अटैच नहीं है वो, उसके बावजूद भी वो एक साइटोप्लाज्मिक स्ट्रैंड से अटैच है। नेक्स्ट, डेवलपमेंट ऑफ ऊगोनियम। अब हम देखेंगे कि ऊगोनियम का डेवलपमेंट कैसे होता है। तो oogonia also develop in posterior side of the colony. तो इसमें भी कैसे ही होता है, सेम ही होता है ज़्यादातर। जो ऊगोनिया होती है वो पोस्टीरियर एंड पे चली जाती है कॉलोनी की और वहाँ पे डेवलप होती है। ऊगोनियम is enlarge, oogonium जो होती है वो बड़ी होती है, मोर और लेस फ्लास्क शेप, और इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो फ्लास्क शेप की तरह होता है। The protoplasm and nucleus become dense, और जो प्रोटोप्लाज्म होते हैं वो डेंस होते हैं, न्यूक्लियस जो होते हैं वो लार्ज हो जाते हैं।
Oospore is spherical uninucleate. Oospore जो होगा वो स्पेरिकल शेप होगा और यूनिन्यूक्लिएट होगा, नॉन फ्लैगिलेटेड, फ्लैगेला लॉस कर देंगे, ग्रीन कलर के होंगे और continue parietal chloroplast. It possesses a large amount of reserve food and many prenoids. ये जो होता है फूड रिजर्व करके रखता है और कई सारे प्रीनॉइड्स। जो फ्लास्क शेप का इसका स्ट्रक्चर होता है वो फंक्शन करता है एक तरह के रिसेप्टिव स्पॉट की तरह और ओपन होता है surface of the colony. Next ये डायग्राम देखिए, सबसे पहले इसमें क्या हो रहा है, इसमें देखिए कि पीछे जो सेल होता है वो पीछे चला जाता है और इसमें मेच्योर होता है। स्ट्रक्चर और फ्लैगेला जो होते हैं इसमें डिसअपियर होने लगते हैं बाद में। और क्या होता है कि जब साइज जो होता है वो बड़ा हो जाता है और इसमें सिंगल न्यूक्लियस होता है जिसे हम बोलते हैं उगोनियम। नेक्स्ट देखिए fertilization of Volvox. After liberation from antheridium the antherozoid swim freely on the surface of water. तो इसमें क्या होता है, जो हमारा एंथ्रीजॉइड है वो एंथ्रीडियम से निकल गया और फ्रीली मूव करता है वाटर में और वाटर के सरफेस तक पहुँच जाता है और ये जो है अटैच हो जाता है सर उगोनियम के सरफेस से जाके। The antherozoid secrete proteolytic enzyme. Antherozoid जो सिक्रीट करता है proteolytic enzyme. With the help of the proteolytic enzyme some antherozoid enter the egg by breaking the oogonial wall. जिससे क्या होता है, जो एंथ्रीजॉइड होते हैं वो एग में एंटर कर लेते हैं उगोनियल वॉल को तोड़कर, ब्रेक कर कर। The only one antherozoid fertilize the egg. तो इसमें क्या होता है, जो कुछ ही एंथ्रीजॉइड होते हैं वो फर्टिलाइज करते हैं एग से। द फर्स्ट स्टेप प्लाज्मोगैमी. पहला स्टेप इसमें क्या होता है, प्लाज्मोगैमी होता है, जिसमें क्या होता है फ्यूजन होता है मेल और फीमेल का साइटोप्लाज्म का। एंड then karyogamy, और उसके बाद जो होता है कैरियोगैमी होता है, फ्यूजन होता है मेल और फीमेल न्यूक्लियाई का। और डिप्लोइड जाइगोट और spore is form after fertilization. और इसके बाद जो होता है एक डिप्लोइड जाइगोट जो होता है वो हमारा बन जाता है, जिसे हम स्पोर भी बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए ये उगोनियम फर्टिलाइजेशन का डायग्राम है। और इसमें देखिए उगोनियम है, उगोनियम से मेच्योर एग बन रहा है और मेच्योर एग के बाद जो है एंथ्रीडियम से एंथ्रीजॉइड बर्स्ट हो रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं वॉल को तोड़कर, और उसके बाद हमें एक डिप्लोइड जाइगोट मिलता है जो कि फ्लैगिला लॉस कर देता है और एक न्यूक्लियस इसमें प्रेजेंट होता है। So next is the diploid zygote. The diploid zygote secrete a three layer thick wall which may be smooth और स्पाइनी। जो डिप्लोइड जाइगोट होता है वो उसमें तीन लेयर होती हैं, जिसमें वो की थिक वॉल होती हैं, स्मूथ भी होती हैं और स्पाइनी भी होती हैं। The zygote secrete three layer exospore, mesospore, endospore. The outer exospore, जो बाहर की जो लेयर होती है एक्सोस्पोर, वो थिक होती है और स्मूथ होती है, जो कि ग्लोबेटर में पाई जाती है, और स्पाइनी, और कुछ जो होती हैं वो स्पाइनी होती है, जैसे कि स्पर्मेटोफोर में पाई जाती है। Whereas the exospore and mesospore are relatively thin and smooth. जो एक्सोस्पोर और मीजोस्पोर लेयर होती हैं दो, वो स्मूथ होती हैं।
The wall accumulate the pigment. जो वॉल होती है उसमें पिगमेंट पाया जाता है हेमेटोक्रोम, जो की वजह से वॉल जो होती है वो रेड कलर की दिखाई देती है। The zygote is liberated by the disintegration of the gelatinous matrix of the parent colony and the remain dormant for long period time. तो इसमें क्या होता है, जाइगोट जो होता है कुछ टाइम के लिए कॉलोनी के अंदर होता है और फिक्स टाइम के बाद ये पेरेंट कॉलोनी से बाहर निकल जाते हैं और फिर से ये कुछ टाइम के लिए सेटल हो जाते हैं, जो कि कई सालों के लिए सेटल होते हैं। Next, germination of oospore. The dormant oospore germinate on the one set of favourable climatic condition. तो इसमें क्या होता है, जो ऊस्पोर होते हैं वो जर्मिनेट करते हैं फेवरेबल कंडीशन में। Outer two layer of zygote burst, जो बाहर की लेयर होती है वो बर्स्ट हो जाती है और जो इनर लेयर होती है वो वेसिकल से बाहर निकल जाती हैं। The diploid nucleus of zygote undergo meiotic division. जो डिप्लॉइड न्यूक्लियस है जाइगोट का उसमें मियोटिक डिवीजन स्टार्ट हो जाएगी और चार हैप्लॉइड सेल बनेंगे। The four haploid cell migrate into vesicle, और जो चार हैप्लॉइड सेल है वो माइग्रेट होंगे वेसिकल से। The development of new colony form zygote differ in different species of Volvox. तो डेवलपमेंट होएगी इसके बाद न्यू कॉलोनी की, कुछ चार में से जो तीन होंगे वो डिसइंटीग्रेट हो जाएंगे और जो एक होगा वो एक्स सेल से जाके जर्मिनेट हो जाएगा, डेवलप करेगा न्यू कॉलोनी और फॉर्म करेगा एक जाइगोट जो कि differ in different species of Volvox. और तो इसमें क्या होता है, डिफरेंट टाइप की Volvox की वजह से स्पीशीज़ की डिफर, डिफरेंट टाइप की ही रिप्रोडक्शन होती है। तो इसमें क्या होगा, जो एक्सोस्पोर और मीजोस्पोर हैं वो बस्ट हो जाएंगी और उसमें से वेसिकल निकलते हैं, जिसमें क्या होता है चार हैप्लॉइड सेल होते हैं हमारे, और जो चार हैप्लॉइड सेल होते हैं वो डेवलपमेंट करते हैं जिसको हम बोलते हैं जूस्पोर। उसके बाद फिर इसमें डेवलपमेंट होगी, वन से टू सेल बनेंगे, टू से फोर, फोर से एट, एट से सिक्सटीन, सिक्सटीन से थर्टी टू, थर्टी टू से सिक्सटी फोर। तो इसी तरह से इसमें बहुत सारे सेल बन जाते हैं। बाद में इसमें उसके बाद इन्वर्जन होता है। इन्वर्जन के थ्रू जो है उसमें क्या होता है, एपिकल रीजन जो होता है वो पेरीफेरी की तरफ चला जाता है और जो पोस्टीरियर एंड होता है वो सेंटर की तरफ आ जाता है। और इसी तरह से इसमें फ्लैगला आ जाती है और मेच्योर कॉलोनी की फॉर्मेशन होती है। उसके बाद हम देखेंगे अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। इसमें क्या होता है, लाइफ साइकिल और Volvox is haplontic. जो Volvox की लाइफ साइकिल होती है वो हैप्लॉन्टिक होती है, मतलब कि इसमें क्या होता है, डोमिनेंट स्टेज जो होती है वो फ्री लिविंग होती है, हैप्लॉइड गैमेटोफाइट बनते हैं। जो हेमेटोगैमेटोफाइट होते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं हैप्लॉइड गैमेट, और उसके बाद जो होता है फर्टिलाइजेशन होता है और जाइगोट बनता है, डिप्लॉइड जाइगोट बनता है। और उसके बाद स्पोरोफाइट स्टेज आती है, जिसमें क्या होता है, डिप्लॉइड जाइगोट जो होता है वो मियोसिस में जाता है और मियोसिस में जो है हैप्लॉइड सेल बनते हैं और मेच्योर हैप्लॉइड Volvox कॉलोनी एक बन जाती है और न्यू कॉलोनी की फॉर्मेशन हो जाती है।
Life cycle of Volvox तो ऊपर जो है इसमें सेक्सुअल reproduction है, नीचे जो है सेक्सुअल reproduction है। तो इसमें क्या हो रहा है, जो उगोनियम के बाद जो है एंथ्रेजॉइड जो होता है वो उकोनियम से जो है फ्यूज़ करते हैं और एक जाइगोट बनता है। जाइगोट बनने के बाद जो है म्यूजिक डिवीज़न में जाता है। डिप्लोइड जाइगोट जो है वो म्यूजिक्स में जाता है और म्यूजिक्स के बाद जो होता है हैप्लोइड सेल बनने स्टार्ट हो जाते हैं। जूस्पोर की फॉर्मेशन होती है। जूस्पोर जो है जर्मिनेट करते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ सेल में और एक वेजिटेटिव कॉलोनी जो है कोनोबियम हमारी बन जाती है। तो इसमें क्या देखते हैं हम कि जो गैमेटोफाइटिक स्टेज है वो बहुत ज़्यादा है, जो स्पोरोफाइटिक स्टेज है वो बस हमें जायगोट के केस में देखने को मिलती है और जितने भी स्टेज है वो सब गैमेटोफाइटिक स्टेज हैं। टॉपिक is complete. ये एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है लाइफ साइकिल Volvox की। को पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। Okay bye.